ठीक है, तो आज का हमारा टॉपिक है Child Death Rate. क्लास शुरू करने से पहले मैं आपको बताता हूँ, कुछ भी लिखने की जरूरत नहीं है। क्लास के नोट्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए जाएंगे, जहां से आप डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हो। तो शुरू करते हैं हमारे preventive medicine in obstetrics, paediatrics and geriatrics वाले चैप्टर का अगला topic, that is child death rate, या कहना चाहिए 1 टू 4 ईयर मोर्टेलिटी रेट। छोटा सा टॉपिक है, कभी-कभी आता है पर पता होना चाहिए। तो भाई फॉर्मूला क्या होता है Child Death Rate का या 1 टू 4 ईयर मोर्टेलिटी रेट का? तो जैसा हमने पहले डिस्कस किया, जो फॉर्मूले में हमको न्यूमरेटर में क्या रखना है, जो हमको निकालना है, तो हमको निकालना क्या है, हमको निकालना है 1 टू 4 ईयर मोर्टेलिटी। तो ऊपर क्या रखना है, 1 से 4 साल के बच्चों की कितनी मौतें हुई, number of death of children aged 1 to 4 year एक साल में, डिवाइडेड बाय, भाई साहब divided by mid year population of children of 1 to 4 year है। याद रखना कि भाई इसमें एक्सेप्शन है। इसमें एक्सेप्शन क्या है, इसमें यहाँ पे लाइव बर्थ नहीं है, यहाँ पे mid year population of 1 to 4 year है। याद रखना, क्योंकि यही एक्सेप्शंस इंपॉर्टेंट होते हैं और यही एक्सेप्शंस आपसे पूछे जाते हैं। तो ना इसमें एक्सेप्शन ही एक्सेप्शन है। याद है हमने क्या पढ़ा था पहले, हमने पढ़ा था neonatal mortality rate, infant mortality rate, in fact आगे भी आएगा अंडर 5 मोर्टेलिटी रेट, पर यहाँ पे हमने 1 टू 4 नहीं, यहाँ पे हमने बोला Child Death Rate. देखो पहले ही एक्सेप्शन आ गया, एम एम एम, यहाँ पे तो डी आ गया, तो एक्चुअली एक्सेप्शन ही है, यहाँ पे नाम ही एक्सेप्शन है। तो नाम में देखो क्या एक्सेप्शन है, डी। तो डी किसमें आता है, मिड ईयर पॉपुलेशन में, तो डी आता है मिड ईयर पॉपुलेशन में और डी आता है Child Death Rate में। तो ऐसे याद कर सकते हो कि भैया Child Death Rate के डिनोमिनेटर में डी आता है, समझ गए। तो Child Death Rate के डिनोमिनेटर में डी आता है, D for mid year population, ऐसे याद कर सकते हो। ठीक, तो एक्सेप्शन है इसमें, तो एक्सेप्शन के तौर पे इसको याद रखना है कि भाई साहब नाम ही अलग है तो डिनोमिनेटर भी अलग है, समझ गए। तो फॉर्मूला क्या होगा Child Death Rate का? Child Death Rate का मतलब होता है कि एक साल में कितने 1 से 4 साल के बच्चों की मौतें हुई डिवाइडेड बाय कितनी मिड ईयर पॉपुलेशन थी 1 से 4 साल के बच्चों की। ठीक, अब ये ना अच्छा इंडिकेटर होता है किसी जगह की सोशल सिचुएशन के लिए। याद रखना कि आईएमआर से बेहतर इंडिकेटर है ये, सोशल सिचुएशन कहीं की पता लगानी है तो। भाई देखो 1 से 4 साल के बच्चे अगर मर रहे हैं तो ज़्यादातर चांसेस हैं कि वहाँ पे की सोसाइटी पे भी डिपेंड करेगा। क्यों? क्योंकि अब एक से चार साल का बच्चा जो है वो बाहर घूमने लगा है, तो तुम ऐसे याद कर सकते हो एक से चार साल के बच्चा जो होगा वो सोसाइटी में सोशल हो जाएगा, तो सोशल सिचुएशन बताने के लिए वो एक बेटर इंडिकेटर होता है आईएमआर के मुकाबले। अब ये किस चीज का इंडिकेटर नहीं है, बहुत सारी भ्रांतियां हैं, उनको आपको याद रखना है। पहली चीज कि ये ना अंडर फाइव केयर के बारे में नहीं बताता है, ये याद रखना कि पांच साल से कम उम्र के बच्चों की कैसी केयर की गई वो नहीं बताएगा। उसके लिए हम अंडर फाइव मोर्टेलिटी रेट वगैरह वो सब यूज कर लेंगे, लेकिन ये अंडर फाइव ईयर केयर के बारे में नहीं बताएगा। इसको ऐसे याद कर सकते हो कि चार से पांच साल के बारे में तो इसमें पता ही नहीं है ना, तो इसलिए under five year care of the community के बारे में ये अच्छा इंडिकेटर नहीं होता है, इसको यूज नहीं करना है। दूसरी चीज जो हमने पहले बोली कि भैया इसमें लाइव बर्थ डिनोमिनेटर नहीं है, इसमें डिनोमिनेटर है मिड ईयर पॉपुलेशन। तो कैसे याद किया था, childdeathrate D, childdeathrate का डिनोमिनेटर क्या होता है, डिनोमिनेटर में भी डी आता है, that is mid year population. समझ गए? तो ऐसे याद कर सकते हो। उसके बाद हम बात करेंगे कि भैया हाईएस्ट रिस्क कब होता है, तो हाईएस्ट रिस्क इसमें सेकेंड ईयर में होता है। एक से चार साल का अगर हम डेथ रेट देखें या Childdeathrate देखें तो इसमें हाईएस्ट रिस्क बच्चे के मरने के सबसे ज्यादा चांसेस दूसरे साल में होते हैं, क्योंकि ना इसको ऐसे याद कर सकते हो कि एक साल तक तो बच्चा घर पे ही रहेगा, माँ की गोद में खेलेगा, in fact exclusive breast feeding छह महीने तक कराएंगे, उसके बाद भी ब्रेस्ट फीडिंग के साथ कुछ खिलाएंगे। मगर दो साल का बच्चा ना थोड़ा बाहर निकलने लगता है, जमीन पे लौटने लगता है, वो चलने लगे, चलने इन द सेंस कि जमीन पे चलने लगेगा, कुछ भी मुंह में डाल सकता है। तो ऐसे याद कर सकते हो कि सेकेंड ईयर में ज्यादातर चांसेस होती है मरने के। दूसरे तरीके से याद कैसे कर सकते हो, इसमें हम क्या याद कर रहे हैं, डी, तो डी फॉर दो, तो दो साल की उम्र में या दूसरे साल में उसको ज्यादातर चांसेस होते हैं बच्चे के मरने के। तो हमने क्या याद किया था, यहाँ भी हमने मिड ईयर का डी याद किया था, यहाँ भी हमने दूसरे का डी याद किया, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करें कि भाई मोस्ट कॉमन कॉज क्या है हमारे यहाँ, जैसे डेवलपिंग कंट्री है तो डेवलपिंग कंट्री में मोस्ट कॉमन कॉज एक से चार साल के बच्चों का डी फॉर डायरियल डिजीजेस और रेस्पिरेटरी इन्फेक्शंस। इन्हीं कुछ वजहों से, इन्हीं कुछ वजहों से हमने कुछ नई वैक्सीन शुरू की है पिछले कुछ सालों में। जैसे डायरियल डिजीज से बचाने के लिए हमने रोटा वैक्सीन शुरू की थी, उसके बाद रेस्पिरेटरी इन्फेक्शंस वगैरह से बचाने के लिए हमने पीसीवी वगैरह को वापस नेशनल इम्यूनाइजेशन शेड्यूल में हमने रोटा को डाला, पीसीवी को डाला। शायद ये वजह हो सकती है कि भाई एक से चार साल के बच्चों में ज्यादातर मौतें डायरियल डिजीज और रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन की वजह से हो रही थी, इसलिए हमने डाल दिया।
डेवलप्ड कंट्रीज में बीमारी इतनी नहीं होती है, केयरलेसनेस की केयरलेसनेस की वजह से मरते हैं, क्योंकि केयरलेस हो जाते हैं और बच्चा गोद से गिर गया या फिसल गया, एक्सीडेंट्स की वजह से वहां ज्यादा मौतें होती हैं, अपने यहाँ बीमारियों की वजह से ज्यादा मौतें होती हैं। ठीक, तो ये तो हो गया आपका Childdeathrate कि भैया इंडिया में मोस्ट कॉमन कॉज या डेवलपिंग कंट्रीज में क्या है और डेवलप्ड में क्या है। इतनी चीजें तो एटलीस्ट Childdeathrate में पता होनी चाहिए। और अगर आप देखोगे तो सब में डी है, यहाँ डी याद रखना है मिड ईयर पॉपुलेशन का, उसके बाद यहाँ डी याद रखना है कि भैया दूसरे साल में ज्यादातर चांसेस होती हैं मौत की, और यहाँ डी याद रखना है डायरियल डिजीजेस का। अब ना Childdeathrate वगैरह आप पढ़ते हो तो ना चाइल्ड सर्वाइवल रेट और childsurvivalindex भी पढ़ लेना, क्योंकि कभी-कभी इस पे सवाल पूछ लिया जाता है कि भाई चाइल्ड सर्वाइवल रेट और childsurvivalindex क्या होता है। मुख्यतः इसमें अंडर फाइव मोर्टेलिटी रेट का इस्तेमाल किया जाता है। इंडिया का 96 है। अगर हम चाइल्ड सर्वाइवल रेट की बात करें तो इसका फॉर्मूला होता है 1000 माइनस वहां का अंडर फाइव मोर्टेलिटी रेट कितना है अपॉन 10। तो याद रख लेना कि भाई चाइल्ड सर्वाइवल रेट या childsurvivalindex क्या होता है। तो चाइल्ड सर्वाइवल रेट या childsurvivalindex होता है कि 1000 minus under five mortality rate upon 10। ठीक, इंडिया का कितना है ये जरूर याद रख लेना। इंडिया का है 96। मैं कैसे याद करता हूँ चाइल्ड सर्वाइवल रेट या इंडेक्स, तो चाइल्ड सर्वाइवल रेट की बात करें तो यहाँ पे सी में एक डंडी लगा दोगे तो 9 हो जाएगा और एस में एक डंडी लगा दोगे तो 6 हो जाएगा, तो कितना हो गया 96। कैसे? Child survival, childsurvivalrate, तो एक डंडी यहाँ लगा दो 9 हो गया और एक डंडी यहाँ पे ऐसी खींच दो तो 6 हो गया, तो 96 है चाइल्ड सर्वाइवल रेट या childsurvivalindex इंडिया का। ठीक, तो इतनी चीजें तो एटलीस्ट आपको चाइल्ड सर्वाइवल रेट या childsurvivalindex में पता होनी चाहिए और उसके पहले Childdeathrate के बारे में भी पता होनी चाहिए। अगर मैं बात करूं सवाल की, तो भैया थ्योरी एग्जाम में इस पे वेरी शॉर्ट नोट आ सकता है, Childdeathrate पे भी, प्लस जो childsurvivalindex या चाइल्डसर्वाइवलरेट जो है इस पे भी आपको वेरी शॉर्ट नोट आ सकता है। वाइवा के लिए इंपॉर्टेंट क्या है, वाइवा में ना इसका फॉर्मूला पूछ लिया जाता है। क्यों? क्योंकि इसमें मिड ईयर पॉपुलेशन है आपके जो डिनोमिनेटर है उसमें। अच्छा, इसका मिड ईयर पॉपुलेशन कैसे, एक और तरीका है याद रखने का, childdeathrate CDR। In fact CDR का फुल फॉर्म एक और होता है, क्या होता है? क्रूड डेथ rate, ठीक है। क्रूड डेथ रेट का फॉर्मूला क्या होता है? क्रूड डेथ रेट का फॉर्मूला होता है कि भाई total death upon mid year population into thousand. तो यहाँ भी देखो क्रूड डेथ रेट में भी मिड ईयर पॉपुलेशन है डिनोमिनेटर में, तो आप दोनों तरीके से याद रख सकते हो। जैसे कि क्रूड डेथ रेट के डिनोमिनेटर में मिड ईयर पॉपुलेशन होती है, वैसे चाइल्ड डेथ रेट के डिनोमिनेटर में मिड ईयर पॉपुलेशन होती है। बस ये मिड ईयर पॉपुलेशन जो होती है ये एक से चार साल वालों की होती है चाइल्ड डेथ रेट में, ऐसे आप याद कर सकते हो, ठीक। वाइवा में एक और इंपॉर्टेंट चीज पूछी जाती है, that is child survival index क्या होता है या चाइल्ड सर्वाइवल रेट क्या होता है। तो आपको याद रखना है कि इसमें अंडर फाइव मोर्टेलिटी को इंक्लूड किया जाता है। इसका फॉर्मूला है thousand minus under five mortality rate upon ten, ठीक। तो ऐसे याद कर सकते हो। एक और तरीका है चाइल्ड सर्वाइवल रेट या childsurvivalindex को याद रखने का, childsurvivalrate या childsurvivalindex, इसमें क्या आता है, इसमें किसको इंक्लूड करते हैं, इसमें अंडर फाइव मोर्टेलिटी रेट। तो ये देखो फाइव एस के जैसे दिखता है, तो ऐसे भी आप याद कर सकते हो कि भाई चाइल्ड सर्वाइवल रेट या childsurvivalindex में अंडर फाइव मोर्टेलिटी रेट को इस्तेमाल किया जाता है। समझ गए? फिर से बताऊं, ये है एस फॉर सर्वाइवल, ये है एस फॉर सर्वाइवल, और ये अपना अंडर फाइव मोर्टेलिटी भी एस के जैसा दिखता है, तो याद ऐसे कर सकते हो, ठीक। तो ये तो हो गया वाइवा का। अगर मैं बात करूं एमसीक्यूज की, तो एमसीक्यूज भी चाइल्ड डेथ रेट में बहुत पूछे जाते हैं। याद रखना आज की डेट में जो एमसीक्यूज आते हैं ना पीजी एंट्रेंस एग्जाम में, वो एक्सेप्शंस पे आते हैं। तो इसमें तो कितना बड़ा एक्सेप्शन है कि भैया लाइव बर्थ नहीं, इसमें मिड ईयर पॉपुलेशन होती है एक से चार साल के बच्चों की। बस यही देखो यहाँ पे आपको एक एमसीक्यू मेरे को मिला था कि भैया इसके डिनोमिनेटर में लाइव बर्थ नहीं मिड ईयर पॉपुलेशन होती है। दूसरी एक और चीज पूछी गई थी जो मेरे को एमसीक्यू मिला था, that was कि भैया क्या अंडर फाइव ईयर का केयर उस कम्युनिटी में ये बताता है? नहीं, ये नहीं बताता है। उसके अलावा एक एमसीक्यू मेरे को इस पे भी मिला था कि डेवलपिंग कंट्री में मोस्ट कॉमन कॉजेज क्या है चाइल्ड डेथ रेट या one to four year mortality rate का, वो है डायरियल डिजीज या respiratory infection. Child survival rate या childsurvivalindex पे भी मेरे को एक एमसीक्यू मिला था और उसमें क्या मिला था कि भैया इसमें अंडर फाइव मोर्टेलिटी रेट को इंक्लूड किया जाता है, ठीक। तो इतनी चीजें हैं जो आपको एटलीस्ट चाइल्ड डेथ रेट या कहना चाहिए one to four year mortality rate में पता ही होनी चाहिए। Thank you.